Prologue act III की कहानी स्टार्ट होती है हमारे ट्रैवलर के डीलूक, वेंटी और जीन से डॉन वाइनरी पे मीटिंग से। डीलूक बताता है कि अबिस ऑर्डर बहुत ही सीक्रेटिव ऑर्गेनाइजेशन है और उन पे इंफॉर्मेशन मिलना आसान नहीं है, लेकिन फिर भी उसने कुछ इन्फॉर्मेशन ढूंढ निकाली है। पाइमोन वेंटी से पूछती है कि उसके एक Arkhon होने के बावजूद उसे नॉर्मल ह्यूमंस की हेल्प की जरूरत क्यों पड़ रही है। वेंटी कहता है कि एक Arkhon को उसकी पावर उसके नेशन के ऊपर रूल करने से मिलती है और वेंटी को मॉन्स्टेट को रूल करने का कभी कोई इरादा नहीं था, तो इसी वजह से वेंटी इस वक्त सबसे कमजोर Arkhon है।
Come to think of it, Mr. Big Anemo God Barbatos, why exactly do you need the help of mere humans?
Uh, how do I put it? The Seven, as people now know them, were once known as the Seven Archons. Each Archon presides over their own part of Teyvat. That is the role the Archons play. Only in performing this duty can we attain power. But I don't like the idea of ruling Mondstadt, and I don't feel Mondstadt would really like it either. Uh, however it may have come to be, I haven't been back to Mondstadt for an extended period of time. Without a doubt, I am now the weakest Archon among the Seven.
डीलू के according cryo abyss mage Dawn winery के पास ही एक डोमेन में है, तो सब लोग उसे ढूंढने वहां जाते हैं।
Let's get back to the topic at hand. The common enemy of all mankind. We have tracked the Abyss Mage to the vicinity of the winery.
I cannot stress enough how important it is to not let it escape.
वहां एक अबिस मेज को डिफीट करने के बाद वेंटी कहता है कि स्टॉर्म टेरर को ढूंढने उसकी लेयर में जाना होगा। पूरी लेयर एक विंड बैरियर से ढकी है, लेकिन उस विंड बैरियर को ब्रेक करके वो लेयर के अंदर तक पहुंच सकते हैं। वेंटी के अकॉर्डिंग जिस तरह ट्रैवलर ने ड्वालिन के टीयर ड्रॉप्स क्रिस्टल को प्योरीफाई किया, उसी तरह से ड्वालिन को भी कर सकता है, क्योंकि दोनों के अंदर जो बुरी पावर्स हैं वो सेम हैं। इस प्लान पे अग्री करके सब लोग स्टॉर्म टेरर की लेयर की तरफ बढ़ते हैं। वहां पहुंच के देखते हैं कि पूरी लेयर एक विंड बैरियर के पीछे है। वेंटी अपने खुद के लायर से एक ट्यून प्ले करके वो बैरियर तोड़ देता है। बैरियर से एंट्री करके सब लोग स्टॉर्म टेरर के टावर के टॉप पार्ट में जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वहां पहुंच के पता चलता है कि टावर का वो एरिया एंशिएंट सील से बंद है। वेंटी बताता है कि एक टाइम पे मॉन्स्टेट को एक टायरेंट रूल करता था और उसी टाइम के सिविलाइजेशन के रिमेन्स हैं ये रुइंस, जहां स्टॉर्म टेरर ने अपना लेयर बनाया है। टावर के अंदर लाइट एक्चुएटर के नाम से एक मैकेनिज्म है जिसे यूज करके हम टावर में लगे सील्स को तोड़ते हैं। फाइनली टावर में एंटर करने के बाद हम फेस टू फेस होते हैं ड्वालिन से, जिसकी बैक पे लगी दो पॉइजनस ब्लड क्लॉट्स पे अटैक करके हम ड्वालिन को फ्री करने की कोशिश करते हैं। ड्वालिन को डिफीट करते ही पूरा टावर कोलैप्स करने लगता है और सब नीचे ड्रॉप होने लगते हैं, लेकिन ड्वालिन सबको गिरने से बचा लेता है। बाद में जीन मॉन्स्टेट के लोगों को सब बता देती है और ड्वालिन के साथ हुई सारी मिसअंडरस्टैंडिंग्स को क्लियर कर देती है।
इस इवेंट के एक दिन के बाद ट्रैवलर मॉन्स्टेट के गेट पे बहुत सारी बैरिकेडिंग देखता है। वहां खड़ी एम्बर उन्हें बताती है कि जब वो सब ड्वालिन से लड़ रहे थे तो मॉन्स्टेट के आसपास के सभी मॉन्स्टर्स ने सिटी पे कोऑर्डिनेटेड अटैक कर दिया। बट एम्बर कुछ दिनों से हिलिचुअल एक्टिविटीज को ट्रैक कर रही थी तो उसे अंदाजा था कि ऐसा कुछ हो सकता है, तो नाइट्स इस थ्रेट के लिए प्रिपेयर्ड थे। लेकिन एम्बर ये भी कहती है कि हिलिचुअल्स इस तरह कोऑर्डिनेटेड अटैक करने के लिए मेंटल कैपेसिटी नहीं रखते। एम्बर गेस करती है कि इसके पीछे अबिस ऑर्डर का हाथ हो सकता है। एम्बर कहती है कि जैसा उसने प्रॉमिस किया था कि स्टॉर्म टेरर की सिचुएशन हैंडल होने के बाद वो उन्हें एक ट्रीट देगी, तो वो ट्रैवलर और पाइमॉन को सिटी के अंदर एक रेस्टोरेंट के बाहर मिलने को कहती है। सिटी के अंदर लोकल लोगों से बात करके ट्रैवलर जानता है कि सिटी के लोग भी इस क्राइसिस के ओवर होने से बहुत खुश हैं। रेस्टोरेंट के पास ट्रैवलर की मुलाकात होती है काया से, जो उन्हें बताता है कि उसके अकॉर्डिंग सिटी पे हिलिचुअल्स का अटैक अबिस ऑर्डर की वजह से ही हुआ है, बट इसमें भी कुछ सस्पिशन है। काया बताता है कि अबिस ऑर्डर एक लीडर के अंडर यूनाइटेड है और ये वही लीडर है जिसका प्लान ड्वालिन को एक वेपन ऑफ वॉर में टर्न करने का था और इस लीडर का नाम प्रिंसेस है। ये इन्फॉर्मेशन देके काया वहां से चला जाता है और एम्बर वहां आती है। एम्बर ट्रैवलर से पूछती है कि अब उसका आगे का क्या प्लान है। पाइमोन कहती है कि वो लोग मॉन्स्टेट से निकलकर अब बाकी के नेशंस में जाएंगे और ट्रैवलर की मिसिंग सिबलिंग के बारे में इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करेंगे। एम्बर ट्रीट देने के बाद ट्रैवलर को बताती है कि जीन उनका कैथीड्रल में वेट कर रही है। कैथीड्रल में ट्रैवलर और पाइमोन जीन की छोटी बहन बारबरा से मिलते हैं, जो चर्च ऑफ अवोनियस की डीकनेस है और वो वहां ट्रैवलर और पाइमोन से होली लायर वापस लेने आई है। बारबरा सबको मॉन्स्टेट की हेल्प करने के लिए थैंक यू बोलती है और होली लायर वापस करने को कहती है, लेकिन होली लायर ड्वालिन के साथ फाइट में टूट गया था और उसकी ऐसी हालत देख के बारबरा शॉक हो जाती है। वेंटी अपनी इल्यूजन्स की पावर से होली लायर को ठीक करने का इल्यूजन करता है और कहता है कि इससे पहले इल्यूजन खत्म हो उन्हें वहां से भाग जाना चाहिए। कैथीड्रल के बाहर दो फटुई पायरो एजेंट्स वेंटी और ट्रैवलर पे हमला कर देते हैं। वो देखते हैं कि उन पे हमला करने वाले और कोई नहीं बल्कि फटुई की एट्थ हार्बिंजर ला सिनियोरा है। ला सिनियोरा वेंटी पे अटैक करके उसकी नोसिस चुरा लेती है। पायरो एजेंट्स ट्रैवलर को हिट करके उसे बेहोश कर देते हैं। जब ट्रैवलर को होश आता है तब वो देखता है कि उसके आगे बारबरा खड़ी है। ट्रैवलर बारबरा से पूछता है कि वेंटी कहाँ है। बारबरा बताती है कि उसने अपनी एलिमेंटल पावर से ट्रैवलर को हील कर दिया, लेकिन उसकी पावर्स का वेंटी पे कोई असर नहीं हुआ और अब वो कहाँ है किसी को नहीं पता। पाइमोन को लगता है कि वेंटी फिर से वहीं मिलेगा जहां लास्ट टाइम मिला था, विंड राइज में पेड़ के नीचे। तो ट्रैवलर और पाइमोन विंड राइज की तरफ जाते हैं। वहां विंड राइज में उन्हें वेंटी मिलता है, जिससे ट्रैवलर सीधा पूछता है कि नोसिस क्या होती है। वेंटी उन्हें पहले विजन्स के बारे में बताता है। विजन्स वो डिवाइसेस हैं जो बहुत कम लोगों के पास हैं और जिनका यूज करके विजन होल्डर किसी एक एलिमेंट को चैनल और मैनिपुलेट कर सकता है। जितने भी विजन होल्डर्स हैं वो सब गॉडहुड अटेन करके सेलेस्टिया को असेंड करने के लिए एलिजिबल हैं। ऐसे लोगों को एलोजीन्स कहा जाता है। आर्कॉन्स को नोसिस की जरूरत नहीं होती एलिमेंट्स को मैनिपुलेट करने के लिए। Arkhon के पास जो नोसिस होती है वो उनका कनेक्शन डायरेक्टली सेलेस्टिया से करती है। पाइमोन पूछती है कि उन पर अटैक किसने किया, तो वेंटी बताता है कि उन पर अटैक करने वाली का नाम ला सिन्योरा है, जो एट्थ नंबर की फटुई हार्बिंजर है। फटुई हार्बिंजर्स पावरफुल बीइंग्स हैं जिन्हें उनकी पावर और अथॉरिटी स्नेजनाया की Arkhon सारीत्सा से मिलती है।
ट्रैवलर पूछता है कि सारित्सा किस तरह की Arkhon है। वेंटी कहता है कि 500 साल पहले वो सारित्सा को बहुत अच्छे से जानता था, लेकिन अब कुछ नहीं कह सकता। 500 साल पहले कुछ कैटेस्ट्रफी हुई थी, जिसके बाद से सरित्सा ने वेंटी के साथ अपना कनेक्शन कट कर दिया। वेंटी ट्रैवलर को बताता है कि उन्हें अब नेक्स्ट लीवे जाना चाहिए, जहां का Arkhon पर्सनली उस नेशन को गवर्न करता है। वो लीवे में साल में एक बार डिसेंड करता है और आगे आने वाले पूरे साल के लिए लीवे का डायरेक्शन सेट करता है। और इस डिसेंड करने की सेरेमनी को राइट ऑफ डिसेंशन कहते हैं, जो लीवे में होने वाला है। तो अगर उन्हें जियो Arkhon से मिलना है तो उन्हें जल्दी वहां जाना होगा, नहीं तो पूरे एक साल तक वेट करना होगा। जाने से पहले वेंटी ट्रैवलर को उसकी जर्नी के बारे में बताता है। वेंटी कहता है कि डेस्टिनेशन से ज़्यादा जर्नी मैटर करती है और आगे आने वाले सारे मोमेंट्स इस जर्नी का पार्ट हैं। इसी इंटरेक्शन के साथ प्रोलॉग एक्ट Part 3 पूरा होता है।